के बाद आइए बात कर लेते हैं हिमाचल प्रदेश की, जहां यूपी का योगी मॉडल लागू किया गया है। दो दिन पहले योगी सरकार ने दुकानों पर मालिक के नाम और पता लिखने का जो आदेश जारी किया है, अब हिमाचल की कांग्रेस सरकार भी उसी राह पर चल पड़ी है। यूपी की तरह अब हिमाचल प्रदेश में भी खाने पीने की दुकान लगाने वालों को अपना नाम, अपनी पहचान बोर्ड पर डिस्प्ले करना होगा। यह आदेश हिमाचल सरकार के मंत्री विक्रमादित्य सिंह की तरफ से जारी किया गया है। हिमाचल की कांग्रेस सरकार के इस कदम को योगी आदित्यनाथ सरकार के नक्शे कदम पर चलते हुए देखा जा रहा है और ये पहली बार नहीं है जब विक्रमादित्य इस तरीके के फैसले लेते हो या विक्रमादित्य की जो लाइन है वो कांग्रेस की विचारधारा से थोड़ी अलग जाती हुई नजर आती हो। एक फैसला विक्रमादित्य की तरफ से लिया गया है कि हिमाचल में अब खाने पीने की दुकानों पर नाम और पहचान लिखने का जो आदेश है उसका ऐलान हो चुका है। सुक्खू सरकार में शहरी विकास मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने खुद इसका ऐलान किया है। विक्रमादित्य सिंह के मुताबिक लोगों की चिंताओं को ध्यान में रखकर यह फैसला लिया गया है। उन्होंने कहा कि जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं जो सामान बेच रहे हैं, खासकर जो खाने पीने का सामान बेच रहे हैं, उन्हें अब अपनी पहचान बतानी होगी, यानी कि अपनी पूरी डिटेल, अपना पूरा ब्यौरा वो नेम प्लेट के जरिए उजागर करना होगा, आपको बताना होगा अपनी दुकान के बारे में।
जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में भी वहां पर भी जो रेडी फड़ी वाले हैं खास करके उनके लिए ये मैंडेटरी किया गया है कि वहां पर जो है आपको अपना उसमें नाम और आईडी लगाना होगा। तो हमने भी इसको यहाँ पर पूरी मजबूती से लागू करने का निर्णय किया है कि जो भी अपना दुकान चला रहा है, रेडी फड़ी चला रहा है, उसको अपना आईडी, अपना क्लियर आइडेंटिफिकेशन उसमें करना होगा। वैसे भी क्योंकि अब ये स्ट्रीट वेंडिंग कमेटी बन चुकी है तो उससे आईडी दिया जाएगा और वो उनको डिस्प्ले करना पड़ेगा ताकि आने वाले समय में कोई भी अगर ऐसी कोई समस्या आती है, कोई प्रॉब्लम आती है तो पारदर्शिता से इस पर कार्रवाई जो है वो करवाई जा सके।
तो यूपी का जिक्र विक्रमादित्य कर रहे हैं, बता रहे हैं कि जैसा यूपी की योगी सरकार ने आदेश जारी किया है ऐसा ही आदेश हम भी जारी कर रहे हैं। तो यूपी के बाद अब हिमाचल सरकार की तरफ से इस तरह का आदेश क्यों जारी किया गया है, आइए वो भी समझिए। दरअसल पिछले कई दिनों से खाने पीने की चीजों में मिलावट की बातें सामने आई। आए दिन ऐसे वीडियो सामने आ रहे हैं जिसमें कुछ लोग खाने में गंदी चीज मिलाते दिख रहे हैं। ऐसे में खानपान की चीजों में शुद्धता और पवित्रता जरूरी है। वहीं सामान कौन बेच रहा है, खाना वेज है या नॉन वेज, इसके लिए ग्राहकों का ये जानना जरूरी है कि दुकानदार कौन है और उसका नाम क्या है। इसी आधार पर यह जो आदेश है वो हिमाचल प्रदेश में पारित किया गया है।
जो स्ट्रीट वेंडिंग कमेटी है उसके माध्यम से, कमेटी के माध्यम से आईडी कार्ड्स बनाए जाएंगे और उसके ऊपर उनकी फोटो, उनका जो रजिस्ट्रेशन नंबर और सब चीजें उसके ऊपर दी जाएगी। और उसको हमने जो है पर्टिकुलरली मैंने अपने डायरेक्ट जो है हमारे सेक्रेटरी है उनको भी मैंने कहा है कि पर्टिकुलरली इसमें जो खाने पीने का जो स्टॉल्स लगे हैं उसके ऊपर भी इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा।